हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने पुलिस विभाग में कांस्टेबल के 5600 पदों पर विज्ञापन जारी किया है। एचएसएससी का कहना है कि नोटिफिकेशन विधानसभा चुनाव के ऐलान के दिन ही हुआ। एक दिन बाद 17 अगस्त को इसे पब्लिक किया गया। इन पदों के लिए 10 सितंबर से आवेदन शुरू होंगे। 24 सितंबर तक अभ्यर्थी अप्लाई कर सकेंगे। हरियाणा में विधानसभा चुनाव के नतीजे 4 अक्टूबर को घोषित होंगे। ऐसे में इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया 4 अक्टूबर के बाद पूरी होने की संभावना है। अगर तीसरी बार भी भाजपा की सरकार बनी तो वे भर्तियाँ पूरी हो जाएँगी। अगर सरकार बदलती है तो दूसरी पार्टी की सरकार बनती है तो इन भर्तियों का हाल वही होगा जो 2014 में हुआ था। उस समय पुलिस कांस्टेबल पदों पर भर्ती प्रक्रिया की जा रही थी, लेकिन भर्ती पूरी नहीं हुई। तत्कालीन मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने शिक्षक भर्ती बोर्ड को भंग कर दिया था, जिससे दूसरी भर्तियाँ नहीं हो पाई। वहीं अब हरियाणा में सरकारी भर्तियों में महिलाओं की छाती नहीं नापी जाएगी। सरकार ने फैसला लिया है कि पुलिस, वन विभाग में रेंजर, डिप्टी रेंजर अन्य पदों के लिए महिलाओं के फ़िज़िकल टेस्ट में मेज़रमेंट नहीं होगी। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के कार्यकाल में एचएसएससी ने वन विभाग में भर्ती के लिए नया नियम जोड़ा था, जिसके तहत महिला अभ्यर्थियों के सीने का सामान्य आकार चौहत्तर सेंटीमीटर या फुलाए जाने पर उनासी सेंटीमीटर होना ज़रूरी किया गया। वहीं पुरुषों के लिए सीना बिना फुलाए उनासी सेंटीमीटर और फुलाए जाने के बाद चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। इसे लेकर हरियाणा में विपक्षी दलों ने सरकार की मंशा पर सवाल उठाए थे। कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने भी सरकार के नियमों में बदलाव की मांग की थी, जिसके बाद अब सरकार ने महिलाओं की चेस्ट मेज़रमेंट पर रोक लगा दी है। एचएसएससी ने हरियाणा पुलिस में जनरल ड्यूटी के पुरुष कांस्टेबल के 4000, जनरल ड्यूटी के महिला कांस्टेबल के 600, इंडियन रिज़र्व बटालियन में पुरुष कांस्टेबल जनरल ड्यूटी के 1000 पदों का विज्ञापन जारी किया है। इनके लिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट पास उम्मीदवार ही आवेदन कर सकेंगे। डीजीपी शत्रुजीत कपूर ने कांस्टेबल पद भरने का आग्रह पत्र एचएसएससी को भेजा था। इसके अलावा एचएसएससी ने खेल कोटे से कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर के पद भी विज्ञापित किए हैं। इनमें पुरुष कांस्टेबल के 150, महिला कांस्टेबल के 15 और पुरुष सब इंस्पेक्टर के 15 पद हैं। इन पर केवल सीईटी पास खिलाड़ी ही आवेदन कर सकेंगे। हरियाणा सरकार ने एक लाख बीस हज़ार अस्थायी कर्मचारियों को जॉब सिक्योरिटी देने का अध्यादेश को मंजूरी दी थी, मगर ये सिक्योरिटी लटक गई। क्योंकि अब आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू है, इसीलिए चुनाव आयोग की अनुमति के बगैर ये पत्र जारी नहीं हो सकते।
अपने आसपास से जुड़े ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए देखते रहें Ambala Breaking News. हमें फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और अपने एप्पल और एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर से हमारी app Ambala breaking news download करें।